नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका दी एच एफ एफ अड्डा में। मेरा नाम है आकाश साक्षी। वैसे तो हर दिन खास होता है, लेकिन आज का दिन एक और मायने में खास है। आज अट्ठाईस साल बाद एक ऐसा फैसला आया जहां लाल कृष्ण आडवाणी और मुरली मनोहर जैसे कई बड़े बड़े नेताओं को बरी कर दिया गया babri masjid के डिमोलिशन मामले में। और अब इसे ही लेकर जहां एक तरफ खुशी की लहर है कि अट्ठाईस साल पुराना मामला खत्म हुआ, तो दूसरी ओर इसका विरोध करने वालों की भी कमी नहीं है। और विरोध के सुर आए हैं सबसे तल्ख तेवर ओवैसी की तरफ से। क्या कहा है asaduddin owaisi ने इस फैसले पर, जानते हैं जानकार से। जी हां, बताएं।
जी बिल्कुल आकाश, एक बड़ा अपडेट इस मामले में यह है कि उन्नीस सौ बानवे में जब मस्जिद गिराई गई थी तो उस दौरान उसमें कौन कौन लोग शामिल थे, इसे लेकर जो है सी बी आई की स्पेशल कोर्ट में जो है सुनवाई चल रही थी और उसका फैसला जो है वो आज आया है और उसे ही लेकर जो है एक बड़ा तल्ख बयान जो है यहां पर देखने को मिला है ओवैसी की तरफ से। आकाश आकाश सी बी आई कोर्ट के फैसले के आने के बाद में ओवैसी ने यह कहा है, उन्होंने बाकायदा ट्विटर पर एक्चुअली एक शायरी लिखी है और उन्होंने शायरी के जरिए अपनी नाखुशी जताई है। उन्होंने ट्विटर पर लिखा है कि वही कातिल वही मुंसिफ, अदालत उसकी वो शाहिद, बहुत से फैसलों में अब तरफदारी भी होती है। तो बहुत ही तल्ख तेवर अपनाते हुए इन्होंने इस बार उन्हीं पर आरोप लगा दिया कहीं ना कहीं जिन्होंने फैसला सुनाया है। इसके अलावा क्या कहा है वो भी जानिए। उन्होंने कहा कि सी बी आई कोर्ट का आज का फैसला भारत की अदालत की तारीख का काला दिन है। क्या जादू से मस्जिद को गायब कर दिया गया था? क्या जादू से मूर्तियां रखी गई थी? क्या जादू से ताले खोले गए? सुप्रीम कोर्ट ने जो नौ नवंबर को फैसला दिया था, आज का फैसला उसके खिलाफ है। आप अंदाजा लगाइए, आडवाणी की रथ यात्रा जहां भी गई वहां हिंसा हुई, लूटपाट हुई और लोगों के घर जला दिए गए। यानी कि आकाश बेहद गुस्से में है यहां पर। आगे वो ये भी कहते हैं, क्या ये सच नहीं है कि उमा भारती ने कहा था कि एक धक्का और दो, babri masjid तोड़ दो? क्या जब babri masjid शहीद हुई तब उमा भारती आडवाणी मिठाई नहीं खिला रहे थे? इसके आगे ओवैसी ये भी कहते हैं, मुझे नहीं पता कि सी बी आई इस फैसले को चुनौती देगी या नहीं देगी, लेकिन मैं उम्मीद करता हूं कि ए I am P L B फैसले को चुनौती जरूर देगा। उन्होंने आकाश ये भी कहा कि मुझे उस वक्त के पत्रकारों और अधिकारियों के लिए दुख होता है जिन्होंने कोर्ट में जाकर बताया कि एक सोची समझी साजिश थी, लेकिन कोर्ट ने उनकी दलीलों को नहीं माना। तो ये बेहद तल्ख रवैया अख्तियार करते हुए asaduddin owaisi ने इस फैसले पर अपनी नाखुशी जताई है। लेकिन आकाश मैं आपको बता दूं कि दरअसल कोर्ट ने जो ये फैसला दिया है उसमें कई ऐसे साक्ष्य जो हैं वो कोर्ट के सामने रखे गए थे, लेकिन उन साक्ष्यों में कहीं ना कहीं टेक्निकल कमी थी जिसकी वजह से उनको नहीं माना गया। जैसे कि पेपर की कटिंग दी गई फोटोकॉपी के तौर पर, ओरिजिनल पेपर नहीं था। फिर कुछ एक फोटोग्राफ्स दी गई तो उन फोटोग्राफ्स के नेगेटिव नहीं थे। तो यानी कि हर जगह पर कोई ना कोई गुंजाइश बनी हुई थी सबूतों में जिनके साथ छेड़छाड़ की जा सकती थी। यानी कि अगर आप फोटो देते हैं तो कोई भी फोटो क्रॉप करके या किसी भी फोटो के साथ छेड़छाड़ कर कर उसको दिया जा सकता है, तो उसको सबूत के तौर पर आधार माना जाए। इसमें हमेशा इस बात की गुंजाइश रहती है कि वो गलत हो सकती है। और ठीक इसी तरीके से कई ऐसे पहलू थे जिन्हें देखते हुए कोर्ट ने यह माना कि जो मस्जिद के गिराए जाने की बात कही जा रही है वो कोई सोची समझी साजिश नहीं थी और कोई प्री प्लान्ड केस वो नहीं था। और इसे ही देखते हुए बत्तीस लोगों को कोर्ट ने बरी किया। अब आगे यह है कि जो सी बी आई है वो आगे इस मामले को आगे की कोर्ट में, हाई कोर्ट में या सुप्रीम कोर्ट में लेकर जाएगी या नहीं जाएगी, इस पर नजर रहेगी। लेकिन फिलहाल इस खबर में अपडेट यही है कि काफी निराश हैं यहां पर asaduddin owaisi और बड़े ही तल्ख अंदाज में वो अपनी बातें कह रहे हैं। जी आकाश।
जी बिल्कुल, तो कुल मिलाकर हमने आपको बताया कि इस फैसले पर ओवैसी का क्या कहना है। उन्होंने बाकायदा पहले शायरी और उसके बाद अपने बयानों के जरिए अपनी नाराजगी जताई, लेकिन दूसरी ओर आडवाणी और कुल मिलाकर जो बत्तीस लोग हैं उन्हें बरी कर दिया गया। नजर होगी कि बात आगे बढ़ेगी या बात यहीं खत्म हो जाएगी। जो भी अपडेट रहेगी हम आपसे शेयर करते रहेंगे। इस पूरी रिपोर्ट पर आपकी क्या राय है कमेंट सेक्शन में लिखकर बताएं। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। हमारे channel the H F F Adda को अगर अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इस वीडियो को यहां तक देखने के लिए आपका धन्यवाद। नमस्कार।